नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आप देख रहे हैं Insurance Guruji. सब्सक्राइब कीजिए चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, जब भी आपने LIC की पॉलिसी ली होगी या जब भी आपने LIC की किस्त ऑफिस में जमा कराई होगी तब आपको एक रसीद मिली होगी। तो क्या लिखा होता है इस रसीद में? जहाँ तक मैंने लोगों से पूछा उन्होंने यही बताया, हम सिर्फ नाम, पॉलिसी नंबर और रुपए कितने जमा किए हैं वही देखते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं इसके अलावा और भी क्या जानकारी इसमें लिखी होती है? तो अगर आपको नहीं पता ये जानकारी तो आइए जानते हैं। तो दोस्तों, जब आप पहली बार किस्त जमा करवाते हैं पॉलिसी लेते टाइम, उस टाइम आपको जो रसीद दी जाती है वो होती है फर्स्ट प्रीमियम रिसिप्ट। और इसके बाद जो भी आप प्रीमियम भरेंगे इन फ्यूचर, उस टाइम जो रसीद मिलेगी उसका नाम होगा रिन्यूअल प्रीमियम रिसिप्ट। तो यहाँ सबसे पहले ऊपर आपको सर्विसिंग ब्रांच का कोड दिया जाता है, जिससे आप पता लगा सकते हैं कि कौन सी ब्रांच में आपकी पॉलिसी हुई है। हर LIC ऑफिस का एक अलग यूनिक कोड होता है। फिर आपको यहाँ दिखेगी आपकी पॉलिसी की प्रीमियम, आपने कितनी किस्त जमा की है। फिर नीचे आपको दिखेगा पॉलिसी होल्डर का नाम, जैसे यहाँ हमारे है अनिल। दोस्तों, यहाँ जानकारी जो मुझे लगी कॉन्फिडेंशियल रखनी चाहिए उसको मैंने ब्लर कर दिया है। फिर यहाँ आपको दिखेगा पॉलिसी नंबर, फिर आपको इसके आगे एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर दिखेंगे। फिर यहाँ लिखा है डी ओ सी, जो है अट्ठाईस बारह दो हज़ार बीस। डी ओ सी का फुल फॉर्म है डेट ऑफ कमेंसमेंट। दोस्तों, डेट ऑफ कमेंसमेंट से आप समझ सकते हैं कि कौन सी तारीख से आपकी रिस्क कवर चालू हुई है। फिर यहाँ आपके आगे टी टी लिखा हुआ है। टी टी का मतलब है टेबल एंड टर्म। जो भी LIC के प्लान है उनका एक फ़िक्स टेबल नंबर होता है। जैसे आपका जो प्लान है उसका एक नंबर होगा, जैसे यहाँ लिखा है नाइन थर्टी सिक्स। ये nine thirty six table number है वो है जीवन लाभ प्लान का। इसी तरीके से अगर आप कोई भी अदर प्लान लिए हुए हैं तो उन प्लान का एक अलग कोड होता है, तो वो कोड यहाँ लिखा होता है। इसी के आगे लिखा होता है टर्म। टर्म में आपके पास दोनों टर्म लिखे होते हैं, पॉलिसी टर्म कितना है, इसी के साथ डैश में आगे लिखा हुआ होता है प्रीमियम पेइंग टर्म। जैसे हमारा पॉलिसी टर्म है पच्चीस साल और प्रीमियम पेइंग टर्म है सोलह साल, मतलब हमें सोलह साल तक ही भरने हैं। फिर इसके आगे आपको दिखेंगे ऐसे लिखा हुआ। ऐसे का मतलब होता है सम एश्योर्ड। सम एश्योर्ड में लिखा है हमारा तीन लाख पचास हज़ार, मतलब कि LIC हमें कितनी रिस्क कवर दे रही है, वो दे रही है तीन लाख पचास हज़ार की रिस्क कवर। फिर आपको दिखेगा डी ओ एम जो है अट्ठाईस बारह दो हज़ार पैंतालीस। तो इसका फुल फॉर्म है डेट ऑफ मैच्योरिटी, मतलब आपकी जो पॉलिसी पूरी होगी और आपको कब पैसे मिलेंगे वो तारीख ये है। इसके आगे आपको दिखेगी प्रीमियम। लेकिन दोस्तों ऊपर जो हमें प्रीमियम देखी वो थी सत्रह हज़ार समथिंग, लेकिन यहाँ है सोलह हज़ार तीन सौ दो, क्योंकि ये विदाउट जी एस टी है। इसके साथ हमें सी जी एस टी और एस जी एस टी भी पे करना पड़ता है। तो इन सब का एडिशन आपको ऊपर दिखता है। इसी के आगे आपको दिखेगा मोड, जैसे हमारे वाई एल वाई लिखा है। वाई एल वाई का मतलब है यहाँ पे ईयरली मोड हमने चूज़ किया है। फिर आपको दिखेगा D O B. D O B आप समझ सकते हैं डेट ऑफ बर्थ। इसी के आगे आपको दिखेगा एज, कि इस डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग आपकी एज कितनी हुई है। फिर दिखेगा डी एल पी जो है अट्ठाईस बारह दो हज़ार पैंतीस। डी एल पी से आप समझ सकते हैं डेट ऑफ लास्ट प्रीमियम, कि आपको लास्ट प्रीमियम कब तक पे करना है, तो यहाँ पे है लास्ट अट्ठाईस बारह दो हज़ार पैंतीस। फिर इसके आगे आपको दिखेगा P R O P number, इसका मतलब होता है प्रपोजल नंबर, कि आपकी जब पॉलिसी अलॉट हुई तो आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर दिया गया, प्रपोजल नंबर दिया गया, वो था फोर सेवन थ्री सेवन। इसका यहाँ पे कोई मतलब नहीं है। और इसी के आगे आपकी लिखी होती है डेट। लेकिन जो आपकी LIC में पॉलिसी की पहचान होती है वो पॉलिसी नंबर से ही होती है। प्रपोजल नंबर हर साल चेंज होते रहते हैं, लेकिन हर कस्टमर का एक यूनिक पॉलिसी नंबर होता है। प्रपोजल नंबर सेम हो सकते हैं लेकिन पॉलिसी नंबर सेम नहीं हो सकते किसी भी कस्टमर के। फिर आपको नीचे दिखेगा ए जी कोड, जिसका मतलब है एजेंट कोड। जिस एजेंट के थ्रू आपकी पॉलिसी हुई है उसका एक यूनिक कोड होता है, वो कोड यहाँ लिखा होता है। इसी के आगे लिखा है डी ओ सी डी, मतलब डी ओ कोड, जो एजेंट के डी ओ है उनका भी यहाँ कोड लिखा होता है। फिर आपको नीचे दिखेगा नॉमिनी, यहाँ पे नॉमिनी का नाम लिखा होता है कि इस पॉलिसी में किन को नॉमिनी बनाया गया है। जैसे इसमें लिखे हुए है उमेद, तो उमेद का आगे आर ई एल लिखा हुआ है। आर ई एल का मतलब होता है रिलेशन, रिलेशन आगे लिखा है बी, बी मतलब ब्रदर, ये ब्रदर है इनके, इन्होंने ब्रदर को नॉमिनी बनाया है। फिर लिखा है नेक्स्ट ड्यू, नेक्स्ट ड्यू मतलब आप वापस किस्त कब भरनी है, तो यहाँ लिखा है मंथ बारहवां और लिखा है दो हज़ार इक्कीस। इसके आगे डेट क्यों नहीं लिखी है फ्रेंड्स, क्योंकि डेट आपकी क्या चल रही है अट्ठाईस, तो यहाँ पे अट्ठाईस ही आपकी डेट होगी। अट्ठाईस बारह दो हज़ार इक्कीस को आपकी वापस किस्त आएगी। फिर आपको नीचे लिखा है राइडर you I N, जो भी आपने राइडर लिया है, जैसे एट बी राइडर है, क्रिटिकल इलनेस है, तो उसके भी यहाँ पे you I N number अलग होते हैं। फिर आपको दिखेगा यहाँ पे नीचे रेवेन्यू टिकट। दोस्तों रेवेन्यू टिकट सिर्फ उन्हीं रिसिप्ट के अंदर लगाया जाता है जिसमें आपकी प्रीमियम पाँच हज़ार से ज़्यादा होती है। पाँच हज़ार से अगर एक रुपये भी कम प्रीमियम है तो यहाँ पे रेवेन्यू टिकट नहीं लगाया जाता है। तो काफ़ी बार कस्टमर्स के ये डाउट होते हैं कैश काउंटर पे कि हमें रेवेन्यू टिकट नहीं लगा के देते हैं, तो रेवेन्यू टिकट का यहाँ पे पाँच हज़ार से ज़्यादा होगा तभी रेवेन्यू टिकट लगाया जाता है। फिर नीचे यहाँ पे पॉलिसी होल्डर का नाम लिखा होता है और उसी के साथ उनका कंप्लीट एड्रेस भी दिया हुआ होता है। और फिर आपको नीचे यहाँ दो लाइन मिलती है, यहाँ दो लाइन के अंदर LIC के एडवर्टाइजमेंट्स आते हैं, जैसे कोई प्लान से रिलेटेड कोई लाइन हो गई या इसी तरीके से यहाँ लिखा है। तो दोस्तों ये थी हमारी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको इस वीडियो से नई जानकारी मिली तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, एम रखते हैं हम हंड्रेड लाइक्स का, और इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा जिससे बाकी लोगों को भी इस जानकारी के बारे में पता चले। और दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं LIC के प्लान्स भी डालता रहता हूँ, तो आपको उसकी भी जानकारी इस चैनल पर मिल जाएगी। Okay friends, thank you.